नमस्कार दोस्तों, life and you pregnancy channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। डिलीवरी रूम के अंदर चाहे आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने वाली हो या फिर सिजेरियन डिलीवरी की प्लानिंग हो, डिलीवरी रूम के अंदर किसका होना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपकी माँ भी हो सकती हैं, आपके पतिदेव भी हो सकते हैं या फिर आपका कोई भी रिश्तेदार। तो इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ इस बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, डिलीवरी रूम में जाने की इजाज़त है या नहीं है, ये भी एक पार्ट है हॉस्पिटल के रूल्स और रेगुलेशन का। जनरली हर हॉस्पिटल अलाउ करता है तीन मेंबर्स को आप ऑपरेशन थिएटर के अंदर या फिर डिलीवरी रूम के अंदर अलाउ कर सकते हैं। और कई मामलों में ये जो डिसीजन है वो जो डॉक्टर जो सबसे मेन होते हैं उस समय पे उनके ऊपर छोड़ दिया जाता है। तो दोस्तों, सबसे पहली बात आपको ये पता करनी है कि आपके हॉस्पिटल के रूल्स और रेगुलेशन क्या कहते हैं। उसी हिसाब से फिर आपको अपनी लिस्ट तैयार करनी है कि किनको आप डिलीवरी रूम के अंदर ले जाना पसंद करेंगे। अगर हम दोस्तों बात करें नॉर्मल डिलीवरी की, तो मोस्ट ऑफ द केसेस में तीन लोगों को अंदर जाने की अनुमति होती है। उसमें से आप अपने पति को तो ज़रूर लेके जाएं, क्योंकि कई बार इंपॉर्टेंट डिसीजंस होते हैं वो पति को लेने पड़ सकते हैं। साथ ही में आपके हस्बैंड अगर आएंगे तो आपका जो मनोबल है वो भी बढ़ा हुआ रहता है। दूसरा दोस्तों, आप अपनी माँ को या फिर अपनी सास को, जिसको भी ले जाना चाहें, जिससे भी आप ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, जो भी आपका मनोबल बढ़ा सकें या आप उनके ऊपर विश्वास कर सकें। तीसरा दोस्तों, कोई भी हो सकता है, आपकी बहन हो सकती है या कोई भी ऐसा इंसान जो कि आपका हौसला बढ़ाए, क्योंकि डिलीवरी रूम के अंदर जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो होता है आपका मनोबल बनाए रखने की ज़रूरत। तो ऐसे केस में आप कुछ ऐसे लोगों का चुनाव कर सकते हैं जिनकी पहली कभी डिलीवरी हुई हुई हो और आपके वो निकट संबंधी भी हो, ताकि उनको देख के आपका मनोबल बढ़े कि अगर इनकी डिलीवरी हुई थी, नॉर्मली हुई थी या फिर सिजेरियन हुई थी, इन्होंने अगर कोप अप कर लिया उस सिचुएशन को, तो आपके अंदर भी ऑटोमेटिकली ताकत आ जाती है। दोस्तों, कुछ केसेस में अगर आपकी ये सेकंड डिलीवरी है तो लोग अपने बच्चों को भी ले जाना पसंद करते हैं ताकि वो भी इसको देख सकें और एक इमोशनली कनेक्शन बना सकें और आने वाले भाई या फिर बहन के साथ में इमोशनली अटैचमेंट उनका बढ़ सके। लेकिन दोस्तों, मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि बच्चों को अंदर ना लेके जाएं, क्योंकि अंदर कुछ भी सिचुएशंस हो सकती हैं, कई बार सिचुएशन परेशानी वाली भी हो जाती है, तो इससे बच्चों की मानसिक स्थिति में फ़र्क पड़ सकता है। आप चाहे तो अपने हस्बैंड को बोल सकते हैं फोटो क्लिक करने के लिए या फिर वीडियो बनाने के लिए, ताकि वो आप बाद में अपने बच्चों को दिखा सकें और बच्चे उससे इमोशनली कनेक्ट कर सकें। तो दोस्तों, ये तो थी बात नॉर्मल डिलीवरी के केस में। लेकिन अगर आपकी सिजेरियन डिलीवरी के चांसेस इमीडिएटली बन जाते हैं या फिर इमरजेंसी में बन जाते हैं, या फिर अगर आपकी सिजेरियन डिलीवरी प्लान्ड भी हो, तो उस समय पे मोस्टली हॉस्पिटल्स में सिर्फ एक ही को डिलीवरी रूम में जाने की अनुमति होती है और मोस्ट ऑफ द केसेस में वो आपके हस्बैंड ही होने चाहिए, क्योंकि वो दोनों काम करते हैं, आपका मनोबल भी बनाए रखेंगे और अगर कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन उस समय पे लेना हुआ तो उसको भी लेने में सक्षम होंगे। अगर आपने हमारे channel pregnancy life and you को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी दबाएं और आने वाले ऑप्शन में से ऑल को सेलेक्ट करें ताकि आप आने वाली कोई भी प्रेगनेंसी से संबंधित वीडियो को मिस ना करें। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।